नमस्कार दोस्तों, थोड़े टाइम पहले चैनल पर एक वीडियो पोस्ट किया था जिसमें बताया गया था कि अगर आपके Advocate किसी पर्टिकुलर तारीख पेशी पर अवेलेबल नहीं है तो अपने केस में कैसे अपीयर हों और कैसे आगे की तारीख लेवें। उस पर काफ़ी सारे व्यूअर्स ने पूछा कि सर क्या हम अपना केस खुद नहीं लड़ सकते? काफ़ी पार्टीज को अपने Advocate से शिकायत भी होती है कि वो उनकी पैरवी ठीक से नहीं करते, इसलिए पार्टी खुद कोर्ट में अपना पक्ष रखना चाहती है या अपने केस में आर्ग्यूमेंट खुद से करना चाहती है। तो हमें ज़रूरी लगा कि इस पर भी अलग से वीडियो बनाकर आपको बताना चाहिए कि क्या आप अपना केस खुद लड़ सकते हैं और इसके क्या फ़ायदे या नुकसान होंगे। दोस्तों, इस सवाल में भी दो सवाल छुपे हैं। पहला ये कि क्या हम अपने केस में बिना Advocate के खुद पैरवी कर सकते हैं, और दूसरा ये कि क्या ऐसा करना उचित या फ़ायदेमंद होगा या इसका कोई नुकसान होगा। पहले सवाल का जवाब हम कानून में तलाश करें तो सिविल प्रोसीजर कोड के order 3 rule 1 में ये प्रोविज़न दिया गया है कि किसी भी कोर्ट में कोई अपीयरेंस, एप्लीकेशन या कार्य करना है तो इस प्रयोजन के लिए पार्टी खुद से कोर्ट के सामने अपीयर हो सकेगी या फिर अपने किसी मान्यता प्राप्त अभिकर्ता या प्लीडर के जरिए अपीयर हो सकेगी। पार्टी का खुद से अपीयर होना केवल ऐसी परिस्थिति में ही आवश्यक होगा जबकि या तो कोर्ट ऐसा स्पष्ट ऑर्डर करे या फिर किसी लॉ में ऐसा कोई क्लियर प्रोविजन हो जिसके अनुसार पार्टी को in person अपीयर होना जरूरी हो। यहाँ मान्यता प्राप्त अभिकर्ता के अंतर्गत power of attorney holder, advocate आदि आते हैं। यानी पहले सवाल का जवाब पॉजिटिव है, मतलब हाँ, आप अपने केस में खुद से पैरवी कर सकते हो और कानूनन ऐसा जरूरी नहीं है कि आप अपने किसी केस में पैरवी के लिए किसी Advocate को अपॉइंट करें। अब बात करें दूसरे सवाल की कि क्या आपको अपने केस में बिना Advocate अपॉइंट किए खुद से पैरवी करनी चाहिए। पहली बात तो ये कि ये विचार मन में क्यों आता है, इसके कई कारण हो सकते हैं। पहला ये कि पार्टी को लगता है कि वो लीगल प्रोसेस को समझते हैं और उनको कोर्ट की प्रोसीजर और कानून का पर्याप्त नॉलेज है, इसलिए उनको वकील की ज़रूरत नहीं है। तो इस परिस्थिति में ठीक है, यदि ऐसा लगता है और आपको रेगुलर अपनी तारीख पेशी पर कोर्ट में आने में कोई परेशानी नहीं है तो आप अपने केस में खुद से पैरवी कर सकते हो, इसका कोई नुकसान नहीं होगा। दूसरा कारण ये होता है कि कई बार पार्टी को लगता है कि वो ज़्यादा एजुकेटेड हैं और अपने केस में किसी वकील से बेहतर पैरवी वो खुद कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये समझने की ज़रूरत है कि ज़्यादा एजुकेटेड होने का ये मतलब नहीं है कि आप किसी भी फील्ड में जाकर परफॉर्म कर सकते हो, क्योंकि आप ज़्यादा पढ़े लिखे हो सकते हो, लेकिन कोर्ट की प्रोसीजर का और प्रैक्टिकली कोर्ट में काम कैसे होता है इस बात की जानकारी अगर आपको नहीं है तो आपको अपने केस में खुद से पैरवी नहीं करनी चाहिए।
बल्कि अपने केस के लिए Advocate अपॉइंट करना चाहिए। हाँ, आपका जो नॉलेज और इफिशियंसी है उसको आप अपना केस अपने Advocate के साथ डिस्कस करने में काम में लीजिए और Advocate के साथ मिलकर केस के लिए अपनी स्ट्रेटेजी प्लान कीजिए। अपने केस में खुद से पैरवी करने की बात काफ़ी लोग इस कारण से भी करते हैं क्योंकि उनकी अपने Advocate से ये शिकायत होती है कि वो उनके मैटर में ठीक से पैरवी नहीं कर रहे हैं या उनकी बात को महत्व नहीं देते और ना ही उनके पक्ष को कोर्ट में प्रॉपरली रख पाते हैं, और पार्टी को लगता है कि अपने Advocate से बेटर वो अपने केस को जज साहब के सामने रख सकते हैं। तो दोस्तों, ये कारण भी पर्याप्त नहीं है खुद से पैरवी करने के लिए, क्योंकि अगर आपके Advocate पैरवी ठीक से नहीं कर रहे हैं तो आपको उनसे इस बारे में बात करनी चाहिए और फिर वो ना समझें या आपको लगे कि आपके मैटर पर उनका नॉलेज पर्याप्त नहीं है तो आप Advocate चेंज भी कर सकते हो। लेकिन बिना कानूनी प्रोसीजर को जाने समझें और बिना प्रोसीजरल नॉलेज के खुद से पैरवी आपके लिए बेनिफिशियल नहीं होगी। आपको लग सकता है कि मैं आपको अपने केस में पैरवी करने से मना कर रहा हूं, तो एक बार फिर से समझ लीजिए कि अगर आपको अपने केस से संबंधित कानून का ठीक से नॉलेज है और आप कोर्ट की प्रोसीडिंग के बारे में ठीक से जानते हैं तो ही आप अपने केस में पैरवी कर पाएंगे, नहीं तो ऐसा करना आपके लिए नुकसानदायी हो सकता है। बिना लॉ को जाने खुद से पैरवी के क्या-क्या नुकसान है, इस बात को समझ लेंगे तो आपके लिए ये समझना और इजी हो जाएगा। सबसे पहला तो ये कि केस में काफ़ी स्टेजेस होती हैं और कोर्ट केस पर स्टेज वाइज ही काम करता है। मान लीजिए आपका केस एविडेंस की स्टेज पर है और आप कोर्ट से उम्मीद करते हो कि वो आपकी पूरी बात सुने और आपके केस का डिसीजन जल्दी कर दे, तो ये पॉसिबल नहीं है, क्योंकि एविडेंस की स्टेज पर कोर्ट केवल एविडेंस लेने का ही काम करेगा। दूसरा यह कि किसी केस में काफ़ी सारे फैक्ट्स होते हैं और किसी फैक्ट को कैसे प्रूव किया जाएगा, इसके लिए एविडेंस एक्ट में काफ़ी नियम और प्रिंसिपल बने हुए हैं। तो ये संभव है कि आपका केस या आपकी व्यथा तो सही है, लेकिन कोर्ट के सामने आप उसको उचित ढंग से प्रूव नहीं कर पाते हैं, तो सही होने के बावजूद आपको रिलीफ नहीं मिलती, बल्कि आपका केस डिसमिस होने के चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। पार्टी को खुद को ये पता होता है कि वो सही है या गलत, और ये स्वाभाविक सी बात है कि पार्टी उम्मीद करती है कि कोर्ट उसका विश्वास करे क्योंकि वो सही है, लेकिन कोर्ट में डिसीजन केवल उसी मटेरियल के आधार पर दिया जा सकता है जो फाइल पर अवेलेबल हो। इस बात को रेगुलर प्रैक्टिस करने वाले Advocate तो समझते हैं, लेकिन पार्टी जनरली इस बात को नहीं समझ पाती, इसलिए नुकसान हो सकता है। कई बार पार्टी जनरल लॉ या प्रोसीजर को तो पढ़ लेते हैं, लेकिन उनके बारे में हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट क्या हैं ये पार्टी को पता नहीं होता, जो कि केस में पेश करने जरूरी हो सकते हैं, क्योंकि ये जजमेंट भी कानून का प्रभाव रखते हैं। तो जनरली पार्टी के लिए ये पॉसिबल नहीं होता कि इतने सारे जजमेंट्स का ध्यान रख पाए, तो भी अगर केस में Advocate के ज़रिए पैरवी नहीं हो रही है तो इसका नुकसान ही होगा। एक बहुत ज़रूरी चीज़ ये भी है कि जब कोई Advocate किसी केस के लिए कोई एप्लीकेशन या प्लीडिंग तैयार करता है तो वो उस पर काफ़ी विचार करके फाइनल करता है, क्योंकि उसे पता होता है कि आपके किसी स्टेटमेंट या प्लीडिंग का क्या इफ़ेक्ट होगा। लेकिन पार्टी खुद ऐसा करती है तो वो इन बारीकियों को नहीं समझ पाती और हो सकता है केस में अपनी ही प्लीडिंग से अपना कोई नुकसान कर ले। तो दोस्तों, ऐसे काफ़ी सारे नुकसान हैं जिनसे बचने के लिए हमें अपने केस में Advocate की ज़रूरत होती है। फाइनली यही कहूँगा कि अगर आप कोर्ट की प्रोसीजर और अपने केस से संबंधित लॉ को जानते हैं और आपके पास पर्याप्त टाइम है कि आप अपने केस में रेगुलर अपीयर हो सकते हो, तो ही आपको खुद से पैरवी के बारे में सोचना चाहिए। अन्यथा आपका केस जिस नेचर या जिस फील्ड का है उस फील्ड के एक्सपर्ट Advocate अपने केस के लिए ज़रूर अपॉइंट करना चाहिए। दोस्तों, आपके कोई भी लीगल या टैक्स रिलेटेड सवाल हैं या आप अपने किसी मैटर में राय लेने के लिए डिस्कस करना चाहते हैं तो आप स्क्रीन पर दिखाई दे रहे नंबरों पर कांटेक्ट करके हमारे एक्सपर्ट से बात करने के लिए कॉल बुक भी करवा सकते हैं। ऐसी ही वीडियोज आपको रेगुलर मिलते रहें, इसके लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दीजिए। रेगुलर लीगल अपडेट्स के लिए आप हमें हमारे Facebook और Instagram पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। अभी के लिए इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।